हरियाणा विधानसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस में बीजेपी ने जीत की हैट्रिक लगाने के बाद सरकार बना ली है। वहीं दूसरी ओर Congress अभी भी अपनी हार के कारणों का पता लगाने के लिए फैक्ट फाइंडिंग कमेटियां बना रही है और पार्टी में लगातार बैठकों का दौर भी जारी है। माना जा रहा है कि Congress हाईकमान जल्द ही पूर्व सी एम भूपेंद्र हुड्डा पर एक्शन ले सकती है, जिससे उनके भविष्य पर खतरा मंडरा रहा है। लेकिन इसी बीच Congress के एक और नेता हैं जिनका सियासी भविष्य कुछ खतरे में नजर आ रहा है और वो है चौधरी BIRENDER SINGH. सालों से जिस सीट पर BIRENDER SINGH का कब्जा माना जाता था, वो सीट उनके हाथ से फिसल गई है। Uchana Kalan विधानसभा क्षेत्र BIRENDER SINGH का गढ़ है। यहाँ से खुद BIRENDER SINGH पांच बार विधायक रह चुके हैं। इतना ही नहीं, यहाँ से उनकी पत्नी भी विधायक रह चुकी हैं और इस बार भी शायद इसी विश्वास से उन्होंने अपने बेटे Brijendra Singh को चुनाव में उतारा। लेकिन इस बार पासा उलट गया और उनके लाडले Brijendra Singh को इस बार हार का सामना करना पड़ा। बता दें, यहाँ से बीजेपी के Devendra Atri ने न सिर्फ Brijendra Singh को मात्र बत्तीस वोटों के अंतर से हराया, बल्कि जेजेपी के वरिष्ठ नेता दुष्यंत चौटाला को भी करारी शिकस्त दी, जिससे उनका सियासी भविष्य संकट में घिरता हुआ नजर आ रहा है। राजनीतिक गलियारों में अटकलें लगाई जा रही है कि बीरेंद्र का बीजेपी छोड़ Congress में आना एक बड़ी गलती है। उन्होंने बीजेपी के प्रति फैली एंटी इनकम्बेंसी के चक्कर में पार्टी का साथ छोड़ा, जिसका नुकसान उन्हें अब उठाना पड़ रहा है, क्योंकि चुनावी हवाएं कब उड़ जाती हैं वो कहा नहीं जा सकता। चर्चा तो इस बात की भी है कि अगर बीरेंद्र और ब्रिजेंद्र बीजेपी में रहते तो शायद उन्हें पार्टी Uchana से टिकट भी देती और उनके जीतने पर कैबिनेट में बड़ा पद भी। लेकिन बीरेंद्र और ब्रिजेंद्र के Congress में शामिल होने के फैसले से अब दोनों का सियासी भविष्य खतरे में आ गया है।